नमस्कार, मैं विक्रांत शंके, महाराष्ट्र जीवन लाईव्ह में आप सभी का स्वागत है। हमने लॉकडाउन के चौथे चरण में प्रवेश किया है और इसी के साथ साथ लॉकडाउन में नागरिकों को, लोगों को, मजदूरों को जिस तरह की समस्याएं आ रही है, उस समस्याओं से निपटने के लिए सरकार ने बहुत सारी योजनाएं घोषित की है, बहुत कुछ कदम भी उठाए हैं। इसके साथ साथ अप्रैल के महीने में, अप्रैल के टू वीक में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने एक नोटिफिकेशन निकाला, जिस नोटिफिकेशन के तहत जितने भी इकोनॉमिकल इंस्टीट्यूशंस है और जितने भी शॉप्स है, जितने भी शोरूम्स है, जितने भी फाइनेंस के सेंटर्स है, उन सब लोगों ने लोगों से EMI ना वसूलने के लिए या उनका EMI तीन महीने तक पोस्टपोन करने के लिए आदेश दिए गए हैं। पर इस रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के नोटिफिकेशन का और उनके आदेशों का पालन जमीनी स्तर पर किसी भी तरह से हो रहा है ऐसा हमें नहीं दिख रहा। हम अब जाने वाले हैं लातूर के कई सारे इलाकों में, जिन इलाकों में महिलाओं का एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है बचत गटों के नामों पर, जिन इलाकों में लोगों से जबरन और सख्ती से रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के नियमों का पालन ना करते हुए EMI वसूली जा रही है, लोगों से बैंक खातों से हफ्ते के नाम पे पैसे निकाले जा रहे हैं। तो देखते हैं हम लोगों की प्रतिक्रिया इसके ऊपर क्या है। तो हम इसके तहत आ गए हैं सुरेखा जी के घर पे और इन्होंने एक स्मॉल फाइनेंस के इंस्टीट्यूशन से लोन उठाया है और उस लोन का EMI भरने के लिए इन्हें फ़ोन आते हैं। तो क्या तकलीफ है हम सुरेखा जी से जान लेते हैं, इसके बारे में क्या प्रतिक्रिया देंगे आप?
हाँ सर, अभी हमें फ़ोन आ रहा है कि अभी जून के हफ्ते में आपको पहला पैसे देना पड़ेगा, लेकिन हमारे पास पैसे नहीं है, बहुत प्रॉब्लम है, कहीं काम नहीं बच्चे को हाथ को, अब क्या कर सकते हैं, उनको रिक्वेस्ट करना चाहते हैं सर कि हम भर नहीं सकते, अब वो क्या करेंगे उनके ऊपर है।
आपने किसके लिए लोन उठाया था?
घर का प्रॉब्लम था, घर में कुछ राशन, कुछ छोटा सा कार्यक्रम था, बारसा था, इसीलिए लिया था।
और जो आपने लोन कितना उठाया और उसका इंटरेस्ट कितना है आपका EMI?
चालीस हज़ार उठाया था और बाईस बाईस टक्के ब्याज है उतरता।
अच्छा।
हम्म।
सर।
तो इस तरह से उनके घर में एक छोटा सा फंक्शन था, उस फंक्शन के लिए उन्होंने लोन उठाया और अब उसका जो इंटरेस्ट पे करना है, उसका इंटरेस्ट पे करने के लिए लॉकडाउन की वजह से किसी भी तरह से उनके घर में काम बंद होने की वजह से इकोनॉमी जनरेट नहीं हो रही है और फिर भी जो स्मॉल फाइनेंस के लोग हैं उन्हें फ़ोन करके परेशान कर रहे कि आप हमें अपना हफ्ता दे दो या अपना EMI भर दो। सुरेखा जी के साथ साथ ऐसी कई सारी महिलाएं हैं जिन जिनको इन तकलीफ से गुजरना पड़ रहा है। हमारे साथ एक दीदी, दीदी से हम पूछते हैं इसके बारे में आप क्या प्रतिक्रिया देंगे आप?
इस लॉकडाउन की वजह से हमको इतनी तकलीफ हो रही है, फिर भी बार बार बैंक से कॉल आ रहे हैं कि आप पैसे भरो। हम कहाँ से पैसे भरेंगे? हमको बैंक बैंक के पास से कुछ तो सहूलत देनी चाहिए। मेरे दो दो बच्चे एडमिट थे, तब भी हमको बैंक से फ़ोन आ रहा था कि आप आपका कुछ भी होने दो, लेकिन पैसे हमको टाइम पर आने चाहिए। फिर हम क्या करेंगे? कुछ हमारे खाने के लेने के देने पड़ गए और पैसे कहाँ से देंगे हम?
फोन आ रहा है घड़ी घड़ी उसका कि पैसे भरने के है। पैसे कहाँ से देंगे? हमारा तो काम धंधा सब बंद है। मैं तो खाना पकाने जाती हूँ, बच्चे का काम धंधा बंद है।
फिर भी ये बचत गट के लोग आके महिलाओं को परेशान करते हैं, इसके बारे में क्या कहेंगे आप?
मेसवर स्वयंपाक करून घरधंदा चालवते, तरी पण आता हे बचत गटवाले लोक फोन करू करू सांगतात की तुम्ही हप्ता भरला पाहिजे आणि त्या हप्ता जर नाही भरला तर तीन महिन्याचं व्याजसुद्धा अगोदरच त्या हप्त्याला व्याज असतं आणि त्याच्यानंतर चक्रीवाढ व्याज. मग आम्ही काय करणार? त्याच्यामुळे आम्ही तर भरू शकत नाही. त्याच्यामुळे सरकारला माझं मान म्हणणं एकच आहे की सरकारनी किती जणांचे तरी लोन माफ केलेत, मग आम्हा बायकांचे का करू नयेत?
जब आप समय पर भुगतान नहीं करते हैं हफ्ते का, तब क्या-क्या तकलीफें आती है? मतलब ऐसा भी सुना है कि महिलाएं आकर घर का सामान उठाकर ले जाती है वगैरह, जो सब परेशानियां हैं, तो क्या सही में तकलीफ है, क्या कहेंगे और इसके बारे में?
त्यावेळेला तर महिलांची बघण्यासारखी अवस्था होती की दुसऱ्या दुसऱ्या चार बायका घरी येऊन घरातलं सामान उचलतात आणि जे तोंडाला येईल ते बोलतात.
अच्छा, तो गालियां भी मतलब देनी पड़ती है।
म्हणजे शिव्या शिवीगाळ सुद्धा होती, कधी कधी महिलांना मारहाण सुद्धा होती. काही काही ज्या खूपच गरीब महिला आहेत त्यांना मारहाण सुद्धा केली जाते आणि ते गटाचे जे सर आलेले असतात वसुलीला ते सरळ बघत बसला बसतात, पण ते म्हणत नाहीत की राहू द्या ह्या महिला भरतील, हे ते काहीच म्हणत नाहीत. त्याच्यामुळे कोणाच्याही हातापाया पडून त्यांचे पैसे भरावेच लागतात.
गरीब महिला, कामगार वर्गातून येणाऱ्या महिला गट उचलतात. ज्या ज्यांची परिस्थिती खूप अशी बिकट आहे त्या गट घे त्या गट घेतात, म्हणजे त्यांना गटाची गरज असते.
आणि सध्या लॉकडाऊन असल्यामुळे त्या भरू शकत नाहीत गट वगैरे आणि त्यांना खूप त्रास पडतो गट गट भरण्यासाठी. आणि असं गटवाले दोन दोन तीन तीन चार असं येतात आणि घरात बसतात, काही करून गट गट भरा आणि त्रास देतात की तुमचं काहीही असो पण गट भर भरलेच पाहिजेत.
महिलाओं की समस्याओं को जानने के बाद हम आए हैं डाके मैडम के पास, जो एक समाज सेवी संस्था से जुड़ी हुई है। सामाजिक कार्यकर्ता के तौर पर महिलाओं के बीच उनका बड़ा काम है, तो उनको हम पूछने वाले हैं, इसके बारे में पूरी जानकारी उनके तरफ से लेंगे। तो मैडम, क्या बताएंगे आप, जिस तरह से यह फाइनेंस के लोग जो है महिलाओं का शोषण कर रहे हैं और उनको हफ्ते के नाम पर भी तकलीफ हो रही है, लॉकडाउन के समय में किसी भी तरह से उनके घर में पैसा नहीं आ रहा, पर उसका जो EMI है उसका भुगतान करना पड़ रहा है, तो इन सब चीज़ों के ऊपर क्या कहेंगे आप कि कितनी तकलीफों को अब महिलाओं को झेलना पड़ रहा है?
अ, महाराष्ट्र में ये जो माइक्रो फाइनेंस या किसी छोटे फाइनेंस से लिया हुआ लोन जो है महिलाओं के लिए बहुत ही घातक हो गया है। अ, उसके घर में का सामान उठाना, जो भी चीज़ उठाई जा सकती है वो उठा लेना, या उस पर हाथ उठाने तक की नौबत आ गई है इसमें। तो ये भयंकर और बुरा हाल है महिलाओं का। एक ने फांसी लगाने की कोशिश की और एक महिला ने सुसाइड कर ही लिया है। तीन महीने हो चुके हैं बस। महिलाएं मर रही है, उनके बाल बच्चे अभी ये लॉकडाउन की वजह से तो बिल्कुल काम धंधा बिल्कुल नहीं है उनको, सब ठंडा माहौल है। और ऐसे में कैसा हफ्ता कैसा भरेंगे वो गट का। और ये जो गट के लोग हैं, अ, ये प्राइवेट गट है, तो इन पर किसी का भी निर्बंध नहीं है, यानी कंट्रोल बिल्कुल नहीं है ये लोगों को, किसी का भी डर नहीं है इनको, अगर हम ऐसा करेंगे तो हमको क्या हो जाएगा, बिल्कुल नहीं। इसलिए महिलाओं का शोषण ज़बरदस्त हो रहा है, तो कहीं पे ये रुकना चाहिए। RBI बैंक ने नोटिफिकेशन दिया है कि तीन म-, महीने तक किसी भी तरह का हफ्ता यानी वसूल ना किया जाए या परेशान मत किया जाए, लेकिन तो भी इधर लोगों के फ़ोन आ रहे हैं, हर एक गट के लोग के फ़ोन आ रहे हैं महिलाओं के, ये महीने में भरो या आठ दिन में भरो या दस दिन में भरो, तो कहाँ से भरेगी ये महिलाएं, नहीं भर सकती हो। तो इसलिए इन पर निर्बंध होना चाहिए। अगर सरकार ने इस तरफ ध्यान नहीं उठाया तो हो सकता है पूरा महाराष्ट्र, पूरे महाराष्ट्र की महिलाएं संगठित होकर ये आंदोलन बहुत ही मजबूत कर देगी और ये होने ही वाला है। गट का हफ्ता कितना होता है, ये क्या डेढ़ हज़ार, लेकिन एक हज़ार के लिए महिला मर रही है, एक हज़ार के लिए भारतीय महिला जान दे रही है अपनी। तो कहाँ गया बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ, कहाँ है स्त्री सक्षमीकरण?
कहाँ है हमारा भारत, किस तरह जा रहा है ये?
माइक्रो फाइनेंस से जो भी बजट लिया है या फिर जो भी गट उठाए हैं, उस रकम को माफ करने के लिए यहाँ पे महिलाओं ने गुहार लगाई है। पर बहन जी, ये लोग माफ नहीं करेंगे। जिस देश में अंबानी का, अदानी का लोन माफ हो सकता है, उस देश में जो गरीब महिला एक हज़ार रुपए के लिए सुसाइड अटेम्प्ट करती है, उस महिला का लोन माफ करने के लिए जो मैन पावर चाहिए, जो विल पावर चाहिए, वो हमारे सरकार के पास नहीं है। जैसे कि आपने देखा किस तरह से लॉकडाउन के समय में किसी भी तरह से उनके घरों में इकोनॉमी जनरेट नहीं हो रही है और उसके तहत किसी भी तरह से वो खाने को मोहताज महिलाएं अब अपना जो फाइनेंस उठाया है वो फाइनेंस का EMI कैसे पे करेगी, और इस तरह का किसी भी तरह का सोच विचार ना करते हुए सरकार इसकी तरफ अपना रुख नहीं मोड़ रही है। चाहे रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का नोटिफिकेशन हो, चाहे लीड बैंक का सर्कुलर हो, किसी भी तरह का कंट्रोल ये छोटे-छोटे फाइनेंस ग्रुप के ऊपर नहीं रहा है। जैसे कि महिलाओं ने गुहार न-, लगाई है, माइक्रो फाइनेंस का यह लोन अगर माफ नहीं होगा, महाराष्ट्र की महिलाओं को इसी तकलीफ के तहत जाना होगा, तो ये सब महिलाएं उठकर एक दिन एक बड़ा आंदोलन खड़ा करेगी और उस बड़े आंदोलन के बाद इस सरकार को जो है संभलना पड़ेगा। तो इस तरह से हमारी ग्राउंड रिपोर्ट थी। मैं विक्रांत शंके, कैमरामैन देवव्रत जोशी के साथ महाराष्ट्र जीवन लाईव्ह।